स्वागत है आपका Yojna gyan4u में और आज की ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है। कर्मचारियों के एचआरए में बड़ा रिवीजन होने वाला है। महंगाई भत्ता रिवाइज होगा, कितना रिवाइज होगा और क्यों रिवाइज होगा और कब से ये रिवीजन वाला एचआरए लागू होने वाले है, इसके बारे में डिटेल जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर आने वाली है। मार्च महीने में उनके महंगाई भत्ते में हुए इजाफे में कई तरीके के कैलकुलेशन को बदल कर रख दिया है। कर्मचारियों के लिए सरकार के द्वारा समय समय पर अनेक फायदे के लिए महंगाई भत्ताओं अन्य लागू किए जाते हैं। यहाँ पर अन्य कर्मचारियों के लिए मार्च महीने में महंगाई भत्ते में हुए इजाफे ने कई तरह के कैलकुलेशन को अब बदल कर रख दिया है। पहले महंगाई भत्ता जीरो से शुरू होगा और दूसरा महंगाई भत्ता पचास परसेंट तक पहुंचने से एचआरए का रिवीजन भी कर दिया गया है। लेकिन अब सवाल है कि जब डीए की कैलकुलेशन जीरो से शुरू होगी तो एचआरए का क्या होगा। केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता मार्च में रिवाइज करके पचास फीसदी किया गया था। इसके बाद चर्चा है कि अगले रिवीजन पर महंगाई भत्ते को शून्य कर दिया जाएगा। इससे कर्मचारियों पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। जुलाई के बाद महंगाई भत्ते को जीरो कर दिया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारियों को भी इसका इंतजार है, लेकिन हम आपको बता दें कि ऐसा होने की स्थिति में दो चीज़ों पर इसका सबसे ज़्यादा असर आएगा। महंगाई भत्ता अगर जीरो होता है तो लेकिन कर्मचारियों को मिलने वाला एचआरए भी एक बार फिर से रिवाइज होगा, क्योंकि यहाँ भी रिवीजन का नियम लागू होता है। महंगाई भत्ते की कैलकुलेशन को समझे तो जीरो से चौबीस फीसदी होने तक एचआरए का रेट चौबीस, सोलह, आठ फीसदी होता है। वहीं जैसा ही महंगाई भत्ता पच्चीस फीसदी तक पहुंचता है तो एचआरए को रिवाइज करके सत्ताईस, अठारह और नौ फीसदी कर दिया जाता है। पचास फीसदी महंगाई भत्ता पहुंचने की स्थिति में एचआरए एक बार फिर तीस, बीस और दस फीसदी हो जाएगा। ऐसे में अगर महंगाई भत्ता शून्य कर दिया जाएगा तो एचआरए की अधिकतम लिमिट भी रिवाइज होकर चौबीस फीसदी हो जाएगी। एक्स शहरों की कैटेगरी में फ़िलहाल एचआरए तीस परसेंट है और वाई कैटेगरी के में बीस परसेंट और जेड शहरों की कैटेगरी में दस परसेंट मिल रहा है। क्या होगा रिवीजन, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि दो हज़ार सोलह में सातवां वेतन आयोग लागू होने पर सरकार ने महंगाई भत्ते की कैलकुलेशन को बदल दिया था। इसके बाद में यह नए तरीके से लागू होने लग गई। इसके बाद महंगाई भत्ते की दरें भी रिवाइज करके शून्य कर दिया गया था। अब एचआरए को भी महंगाई भत्ते से लिंक कर दिया गया है। इसमें रिवीजन दो बार करने का नियम बनाया गया है। पहले जब महंगाई भत्ता पच्चीस फीसदी होगा और जब दूसरा पचास फीसदी होगा, पच्चीस फीसदी होने पर एचआरए की न्यूनतम दर चौबीस, सोलह और आठ फीसदी हो जाएगी। अब सवाल है कि महंगाई भत्ता शून्य कब होगा। महंगाई भत्ते के शून्य होने पर अभी भी संशय बना हुआ है। दरअसल ऑफिशियल इसका कोई भी ऐलान नहीं किया गया है। वहीं लेबर ब्यूरो की तरफ से भी ऐसा कोई सर्कुलर मौजूद नहीं है, इसलिए पचास फीसदी के बाद महंगाई भत्ते को बदला जाएगा या नहीं, यह कहना अभी भी मुश्किल है। अगर इसे सुनते अगर इसे शून्य भी किया गया तो जुलाई से लागू होने वाला महंगाई भत्ते की दरों में इसका पता चलेगा। हालांकि इसका ऐलान होने में सितंबर या अक्टूबर तक का वक्त लग सकता है, तो आपको इसका इंतज़ार करना पड़ेगा सितंबर या अक्टूबर तक। लेकिन अगर आपको शून्य महंगाई भत्ता चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में यस ज़रूर लिखें। अगर आपको शून्य महंगाई भत्ता नहीं चाहिए तो आप नो ज़रूर लिखें। आशा करते हैं कि जानकारी पसंद आई होगी और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।